हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको भिन्न का गुणा करना सिखाऊंगा कि किस प्रकार भिन्न का गुणा आसान तरीके से किया जाता है। ओके, मैंने आपके लिए दो क्वेश्चन ले रखे हैं, मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताने का प्रयास करूंगा। एक बार आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन दिया हमको पाँच बटे बीस गुणित चार बटे छः, इसका हमको गुणा करना है। तो दोस्तों सबसे पहला क्या करना होता है, आपको देखना होता है कि कोई नंबर हमारा किसी संख्या से कट रहा है क्या। आपको ऐसा नहीं करना कि आप डायरेक्ट सीधा पाँच का गुणा चार से कर दो और बीस का गुणा सीधा छः सौ कर दो। आंसर तो आपका फिर भी सही आएगा, लेकिन आपका थोड़ा लंबा सवाल होगा काटने पीटने में, ठीक। तो मैं जो बता रहा हूँ आपको उसको अच्छे से समझ लेना है। देखिए हम क्या करते हैं, इसका हम डायरेक्ट गुणा ना कर कर इसको पहले हम छोटे छोटे नंबरों से इसको हम काट लेंगे। ओके, तो दोस्तों काटने का भी एक नियम होता है। यदि हम किसी संख्या को यदि हम किसी संख्या को दो से काट रहे हैं तो अगली संख्या को भी हम दो से काटेंगे, या किसी संख्या को हम चार से भाग दे रहे हैं तो उसी संख्या को अगली संख्या को भी हम चार से भाग देंगे। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, देखिए मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यदि हम इसको पाँच का पाँच का भाग हम बीस में दें तो पाँच का भाग बीस में जा सकता है और पाँच का भाग पाँच में भी जा सकता है। ओके, तो आप इसको पाँच को पाँच से काट सकते हो, ठीक। तो कैसे काटेंगे, पाँच एकम पाँच और पाँच पाँचों को बीस, ठीक। अब आपका देखिए दोस्तों यहाँ पर कितना है, चार। चार के पहाड़े से चार को काट दीजिए, चार के पहाड़े से चार एकम चार और चार एकम चार, ठीक। तो अब आपका ऊपर कितना बचा दोस्तों, ऊपर अब आपका बचा एक और एक, एक में एक का गुणा करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नीचे कितना बचा दोस्तों, एक वन बचा जे और एक सिक्स बचा। इसका आपस में गुणा कर लोगे तो वन और सिक्स आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है देखिए तीन बटे सात गुणित इक्कीस बटे बारह गुणित पंद्रह बटे नौ। क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है देखने में, लेकिन आंसर आपका छोटा ही आएगा। देखिए मैं सबसे पहले हम क्या करेंगे, किसी को काटने का प्रयास करेंगे। देखिए हम किसको काट सकते हैं, देखिए हम तीन से बारह को काट सकते हैं और नौ को भी काट सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तीन एकम तीन और तीन चौको बारह। ओके, अब और कुछ कट रहा है क्या दोस्तों? हाँ, हम सात से इक्कीस को भी काट सकते हैं, सात एकम सात और सात ती इक्कीस। अब क्या बच, क्या कुछ और कट रहा है क्या? हाँ, तीन से हम नौ को काट सकते हैं, तीन एकम तीन और तीन तिरका नौ, ठीक। अब कुछ कट रहा है क्या? हाँ दोस्तों अभी भी आपका कट रहा है। देखिए तीन एकम तीन और तीन पचे पंद्रह। हम जब तक काटते हैं जब तक कट रहा होगा। ओके, अब देखिए आपका ऊपर क्या बचा है, ऊपर आपका बचा है दोस्तों सिर्फ पाँच बचा है, तो आप पाँच लिख लेंगे। नीचे क्या बचा है दोस्तों, सिर्फ चार बचा है। आपका ये आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.